जोहार फ्रेंड्स, मैं प्रेम कुमार मंडल आप सभी का स्वागत करता हूँ Study4Goals में। दोस्तों, जनरल, जनरल Science का पहला एपिसोड मैंने पहला क्लास जो लिया था वो रोग एवं उपचार से रिलेटेड था और आप लोग सभी जानते हैं कि ये बायोलॉजी के सेक्शन से रिलेटेड है और ये सबसे हॉटेस्ट टॉपिक होता है। यहाँ से क्वेश्चंस आपका श्योर आने होते हैं। फर्स्ट एपिसोड में मैंने आपको 30 क्वेश्चंस करवाए थे, यहाँ मैं आपको भी लगभग 20 क्वेश्चन है शायद इसमें, ठीक है, 20 क्वेश्चन आपको यहाँ कराऊंगा, मतलब 30 प्लस 20 टोटल हो जाएंगे 50 क्वेश्चन। दोस्तों ये 50 क्वेश्चन केवल 50 क्वेश्चन नहीं है, आपको पता है एक्सप्लेनेशन में आपको और भी जानकारियाँ दी जा रही है। तो आप समझ लीजिए ये 50 क्वेश्चन ऑलमोस्ट 100 क्वेश्चन हो जा रहे हैं और 100 क्वेश्चन से बाहर क्या ही पूछेगा रोग एवं उपचार में, ठीक है दोस्तों। तो ये केवल civilcourt और High Court Assistant से रिलेटेड नहीं है, ये आप किसी भी एग्जाम में बैठ जाइए वहाँ आपको इससे रिलेटेड क्वेश्चन दिख जाएंगे। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। दोस्तों मैं थोड़ा सा कोर्सेज के बारे में जानकारी दे देता हूँ। Study4Goals हमेशा आप लोगों के लिए सभी एग्जाम्स के लिए नए तरीके से, अ, स्टडी मटेरियल हो या फिर लेक्चर्स हो लेकर आते हैं। अगर आप हमारा ऐप डाउनलोड करते हैं तो आप गूगल प्ले में जाइए और Study4Goals इस आइकन को देखकर इंस्टॉल कर लीजिए। उसके बाद आपको यहाँ पर अभी झारखंड कांस्टेबल से रिलेटेड कंप्लीट कोर्स अवेलेबल है ओनली 499 रुपीज़ में दोस्तों, ठीक है। आगे आज का जो एमसीक्यू सीरीज है इसको शुरू करते हैं और हम लोग देखते हैं कि आज का पहला क्वेश्चन क्या है। तो आज का पहला क्वेश्चन में देखिए दोस्तों यहाँ लिखा हुआ है ल्यूकेमिया एक प्रकार का कैंसर है जिसमें असाधारण बढ़ोतरी होती है। यानी कि आपसे पूछ रहा है कि leukaemia is a cancer in which first option अस्थि कोशिकाओं की संख्या में वृद्धि होती है, इंक्रीज जो होती है वो बहुत है ना असाधारण तरीके से, यानी कि बहुत कम समय में बहुत ज़्यादा होती है। सेकंड ऑप्शन है प्लेटलेट्स की संख्या में वृद्धि हो जाती है। थर्ड है लाल रक्त कोशिकाओं की संख्या में वृद्धि हो जाती है और लास्ट ऑप्शन डी है श्वेत रक्त कोशिकाओं की संख्या में वृद्धि हो जाती है। तो देखिए दोस्तों, अगर हम लोग यहाँ पर एक्सप्लेनेशन करें कि कैंसर क्या है, कैंसर क्या है, तो कैंसर आप सबसे, आ, इसको मतलब एक लाइन में आप ऐसे समझ सकते हैं कि जो सेल डिवीजन होता है हमारे बॉडी में, सेल डिवीजन, डिवीजन यानी कि कोशिकाओं का जो वृद्धि होती है वह अगर आपके बॉडी में अवांछित तरीके से अवांछित तरीके से, यानी कि हमारे बॉडी में जो लाभदायक सेल हैं उसके अलावे अवांछित तरीके से, अनियंत्रित तरीके से डिवीजन होना शुरू हो जाए, यानी कि हमारा जो जेनेटिक गुण होता है, है ना, उसके अलावे भी सेल डिवीजन अपने आप अलग तरीके से होना शुरू हो जाए तो उसको हम लोग कैंसर कहते हैं। ठीक है, अब यहाँ पर अगर आप कैंसर का टाइप देखें तो कैंसर का तो ऐसे बहुत सारे टाइप होते हैं, उसमें बेसिकली हम लोग देख सकते हैं। तो यहाँ पर हम लोग देख रहे हैं कि एक जो क्वेश्चन दिया हुआ है इसमें, उसमें लिखा है कि एक प्रकार का कैंसर है, तो ये किस प्रकार का कैंसर है। ठीक है, तो ल्यूकेमिया जो है वो बेसिकली ब्लड कैंसर है। क्या है दोस्तों? ये ब्लड कैंसर है। ठीक है, उसमें भी ये, ये ब्लड कैंसर, कैंसर के बारे में आप जान गए, ब्लड कैंसर है। तो ब्लड में क्या-क्या होता है? ब्लड में जो है आप देखेंगे तो फर्स्टली हम लोग जानते हैं कि इसमें प्लाज्मा होता है और दूसरा जो होता है वो क्या होता है, ब्लड कॉर्पसल्स होते हैं, यानी कि रुधि-, रुधिराणु वगैरह होता है, कॉर्पसल्स। ठीक है, रुधिराणु। तो प्लाज्मा हमारी बॉडी में ब्लड के में 60% होता है और ब्लड कॉर्पसल्स जो होता है वो 40% होता है। अगर आप इसी ब्लड कॉर्पसल्स में जानना चाहें तो क्या-क्या होता है, तो ब्लड कॉर्पसल्स में दोस्तों बेसिकली तीन चीज होता है। क्या-क्या? एक होता है आरबीसी, एक होता है डब्ल्यूबीसी और एक होता है प्लेटलेट्स। ठीक है, इन सभी नामों से आप परिचित होंगे, प्लेटलेट्स। ठीक है, ये तीन चीजें होती है इसमें। तो ये जो व्हाइट ब्लड सेल है ना, डब्ल्यूबीसी व्हाइट ब्लड सेल, अगर इसकी अधिकता हो जाती है तो हमारी बॉडी में, यानी कि अधिकता, यानी कि इसमें भी जो वृद्धि होती है ना, इसमें जो डेवलपमेंट होती है, इसमें जो ग्रोथ होती है, वो अनियंत्रित तरीके से बहुत ज़्यादा अगर हमारी बॉडी में बढ़ गया तो उससे भी एक कैंसर होता है। उस कैंसर का नाम क्या है? ल्यूकेमिया। तो क्वेश्चन नंबर वन का जो आंसर हो जाएगा दोस्तों क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी, श्वेत रक्त कोशिकाओं की संख्या में वृद्धि से ल्यूकेमिया होती है। अगर आपका आरबीसी, आरबीसी से रिलेटेड बहुत सारे बीमारियां आप लोग पढ़े होंगे, उसमें ये भी है ब्लड कैंसर जो है बोन मेरो में अगर आपका मेरु रज्जु जिसको बोलते हैं उसमें अगर आरबीसी बनना बंद हो जाए तो वो भी एक प्रकार का कैंसर है। ठीक है, ओके, और प्लेटलेट्स आपने पढ़ा था, डेंगू बीमारी जो आपने पढ़ा था डेंगू, वो प्लेटलेट्स से रिलेटेड था डेंगू में, ठीक है। अगर प्लेटलेट्स की संख्या काफ़ी डाउन हो जाती थी तो डेंगू हमें हो जाता था, ठीक। ये तो ये क्वेश्चन नंबर वन का ये कंप्लीट आंसर आपको मिल गया। नाउ चलते हैं सेकंड क्वेश्चन। सेकंड क्वेश्चन कहता है कि रक्त कैंसर यानी लुकेमिया, अभी हमने पढ़ा, रोकथाम में प्रयोग किए जाने वाले रेडियो समस्थानिक क्या क्या हैं। तो देखिए जो कैंसर है ना, इस कैंसर का आज तक तो कोई इलाज संभव हुआ नहीं है, ठीक है। उसकी मेन रीजन क्या है? उसका मेन रीजन है कि कैंसर किन कारणों से हमारे बॉडी में यानी कि सेल डिवीजन जो हो रहा है वो अचानक से अलग तरीके से क्यों हो रहा है, इसका इलाज अभी पॉसिबल नहीं हो पाया है। तो अलग-अलग थेरेपी इसमें चलता है। और कैंसर का बेसिकली हम लोग जो जानते हैं वो तीन स्टेज होता है और चौथा स्टेज तो उसका अंतिम स्टेज माना जाता है। तो फर्स्ट स्टेज क्या होता है दोस्तों? फर्स्ट स्टेज होता है जहाँ पर सेल डिवीजन स्टार्ट होता है। हमारे बॉडी के कोई भी ऑर्गन में सेल डिवीजन स्टार्ट हो सकता है, जहाँ पोषक तत्वों की जो है, यूज होता है, ओके, जहाँ पर मिनरल्स वगैरह जो भी है, कुछ न्यूट्रिएंट्स वगैरह का यूज करता है सेल डिवीजन, सेल, वहाँ पर ये हो सकता है। तो वो होता है first, first phase. Second phase में क्या होता है दोस्तों? सेकेंड फेज में जो है वो सेल डिवीजन जो है ना वो धीरे धीरे बढ़ रहा होता है, लेकिन सेकेंड फेज जब आता है तो अचानक से उसकी वृद्धि होना शुरू हो जाती है और बहुत तेज़ी से वृद्धि होना शुरू हो जाती है सेकेंड फेज में, ठीक है। और थर्ड फेज में क्या होता है दोस्तों? थर्ड फेज में जो है जब यहाँ पर ग्रोथ बहुत ज़्यादा होना शुरू हो गया, ग्रोथ ऐसे तो बहुत धीरे धीरे होता है लेकिन कोई कहा नहीं जा सकता, इसमें अलग अलग ऑर्गन्स में अलग अलग इंसानों में अलग अलग तरीके से ये रिएक्ट करता है। थर्ड फेज में जो होता है, जिस ऑर्गन में हुआ है यानी कि ओरिजिनेट जिस ऑर्गन में हुआ है उसके अलावे भी बॉडी के अन्य पार्ट में अगर वो चला जाए, बॉडी पार्ट में चला जाए कहीं और ऑर्गन्स में, तो उसको हम लोग बोलते हैं थर्ड फेज। और उसी को एक नाम दिया जाता है मेटास्टेसिस, उसको भी हम लोग अभी पढ़ेंगे। तो यहाँ पढ़ना है कि जो थेरेपीज होती है, जो इलाज होता है, उसमें क्या-क्या इस्तेमाल किया जा सकता है। तो अब मैं इसको डिलीट कर देता हूँ दोस्तों, है ना, इसको आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए फर्स्ट ऑप्शन यहाँ पर था आयोडीन 131, सेकंड ऑप्शन है सोडियम 24, थर्ड ऑप्शन है फॉस्फोरस 32, फोर्थ ऑप्शन है कोबाल्ट 60 एंड लास्ट ऑप्शन है उपरोक्त में से कोई नहीं या फिर एक से अधिक। तो इसका जो आंसर होगा ना दोस्तों वो फॉस्फोरस 32 एंड कोबाल्ट 60, इन दोनों का ही इस्तेमाल हम लोग कैंसर के इलाज के लिए करते हैं। ये रेडियो आइसोटोप्स हैं, फास्फोरस का फास्फोरस 32 और कोबाल्ट का कोबाल्ट 60।
और अगर अन्य चीज़ों के बारे में जानकारी लेना चाहते हैं तो आयोडीन 131 ये मैंने फर्स्ट जो सीरीज मैंने रखा था Science का, उसमें बताया था कि आयोडीन 131 जो है वो थायराइड जिसको होता है उसको इलाज करने के लिए जो है ना, थायराइड का इलाज करने के लिए यूज़ होता है। सोडियम 24 जो है बेसिकली इसमें भी हम लोग जानना चाहते हैं कैंसर के बारे में ही, और ब्लड से रिलेटेड अन्य जो भी कैंसर्स होते हैं ल्यूकेमिया को छोड़कर, उसके लिए सोडियम 24 का यूज़ हम लोग करते हैं। ठीक, आगे चलते हैं। Question number three, question number three कहता है कि मांसपेशियों में दर्द के उपचार में उपयोग किया जाने वाला विकिरण है। तो तरह-तरह के दर्द होते हैं, मांसपेशियों में भी होता है, हमारे हड्डियों में भी होता है, ठीक है। तो अलग-अलग चीज़ों के लिए अलग-अलग उपचार के लिए अलग-अलग रेडिएशंस का यूज़ किया जाता है। तो अगर आप क्वेश्चन नंबर थ्री का ऑप्शंस चेक करें तो फर्स्ट ऑप्शन देखिए क्या दिया हुआ है, इंफ्रारेड का यूज़ करते हैं। थर्ड ऑप्शन दिया है, सेकंड ऑप्शन इसका दिया है माइक्रोवेव का यूज़ करते हैं। सी ऑप्शन में है यूवी रेज का इस्तेमाल करते हैं, डी में है एक्सरे का इस्तेमाल करते हैं, और ई में हमेशा की तरह उनमें से कोई नहीं या फिर एक से अधिक। तो मैं बता दूं दोस्तों, इसका जो आंसर होगा ना, वो इसका आंसर है इंफ्रारेड। क्या है दोस्तों इसका आंसर? इंफ्रारेड। इंफ्रारेड से मांसपेशियों में जब भी दर्द होता है तो उसका उपचार के लिए यूज किया जाता है। ठीक है, question number fourth, question number fourth अभी मैंने एक क्वेश्चन में एक्सप्लेनेशन दिया था, उससे ही क्वेश्चन है। देखिए, अपरूपांतरण यानी कि मेटास्टेसिस एक प्रक्रिया है जिसके द्वारा क्या होता है। तो सबसे पहले तो आप ऑप्शन चेक कीजिए। फर्स्ट ऑप्शन क्या दिया है, औषधियों के प्रभाव में कोशिकाओं का द्रुत विभाजन, द्रुत यानी कि वेरी फास्ट, ठीक है, उसका विभाजन होता है जब हम लोग औषधियों का यूज करते हैं। सेकेंड ऑप्शन कहता है रक्त या लसिका तंत्र में कैंसर कोशिकाएं दूसरे स्थानों या अंगों तक फैल जाती हैं। ऑप्शन सी कहता है कोशिका नाभिकों में गुणसूत्र एनाफेज ध्रुवों तक जाने के पहले संलग्न होते हैं। और लास्ट ऑप्शन है कैंसर कोशिकाओं में और अधिक विभाजन का सफलतापूर्वक संदमन किया जाता है। तो मैंने जब थर्ड फेज के बारे में आपको बताया तो थर्ड फेज में मैंने देखा कि जिस अंग में कैंसर का शुरुआत हुआ था उसके साथ अगर वो बॉडी के अन्य पार्ट में चला गया, जैसे अगर आपका शुरुआत सपोज लंग्स से हुआ और लंग्स से धीरे-धीरे क्या हुआ, वो ब्लड में चला गया, ठीक है, ब्लड में चला गया या फिर लिम्फ नोड में चला गया, है ना, लिम्फ नोड में चला गया। आखिर यहीं से तो वो ट्रांसपोर्ट करता है बॉडी में एक से दूसरी जगह। तो जैसे ही ये चला जाएगा तो ये मान लीजिए अब पहुंच गया किडनी के पास, ठीक है। तो इस तरीके से हम लोग क्या देख रहे हैं कि ये पूरा बॉडी में धीरे धीरे फैलना शुरू हो जाता है। इसी थर्ड फेज को हम लोग क्या बोलते थे, मेटास्टेसिस बोलते थे। तो इसका आंसर आप क्या दे सकते हैं, इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन बी, रक्त या लसिका तंत्र में कैंसर कोशिकाएं दूसरे स्थानों या अंगों तक फैलती है, उसको हम लोग मेटास्टेसिस कहते हैं, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फाइव। इसमें बोल रहा है कि सेरेब्रल पॉल्सी, है ना, सेरेब्रल पाल्सी एक मस्तिष्क संबंधी विकार है जो सामान्यतः पाया जाता है। देखिए मस्तिष्क से रिलेटेड आप कई सारे बीमारियों को यहाँ पर पढ़ेंगे, ठीक है, और उससे क्वेश्चंस भी पूछे जाते हैं, ऐसा नहीं है कि नहीं पूछे जाते हैं। तो सेरेब्रल पॉलिसी पाल्सी, इसमें देखिए क्या क्या ऑप्शन है। सबसे पहला ऑप्शन है वृद्धों में, सेकंड ऑप्शन है ड्रग नशेड़ियों में, थर्ड ऑप्शन है छोटे बच्चों में, और ऑप्शन डी कहता है केवल महिलाओं में ये बीमारी देखी जाती है। तो इसका सही आंसर अगर आपको जानना है तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों छोटे बच्चों में ये सेरेब्रल पाल्सी पाया जाता है। इसमें बेसिकली क्या होता है, बच्चे जब गर्भाशय में ही होता है, है ना, उस समय भी ये सेरेब्रल पाल्सी हो सकता है, या फिर जन्म लेने के बाद भी हो सकता है, और जब उसका एज दो से तीन वर्ष का हो रहा है बच्चा का, तब भी ये दिखाई दे सकता है। तो सेरेब्रल पाल्सी एक्चुअल में क्या होता है, मस्तिष्क में ऐसा विकार आ जाता है जिससे उसका डेवलपमेंट पूरा पूरा नहीं हो पाता है, ठीक है। और इससे क्या होता है, इससे बॉडी को नियंत्रित करने में दिक्कत आती है, नर्वस सिस्टम सही तरीके से काम नहीं करता है, ठीक। ओके, ये हो गया क्वेश्चन नंबर फाइव। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स जाने से पहले दोस्तों यहाँ पर मैं और एक जानकारी दे देना चाहता हूँ आपको कि Study4Goals आपके लिए दो किताबें, बेसिकली तीन किताब अभी लाए हैं। उसमें झारखंड सामान्य ज्ञान सबसे इंपॉर्टेंट है, जहां पर आपको देखिए 50 plus practice set O M R sheet के साथ मिल रहा है। उसके बाद आपको खोरठा का तैयारी अगर करना है तो खोरठा के लिए भी प्रैक्टिस सेट अवेलेबल है। आपके लिए पंच परगनिया भाषा के लिए भी प्रैक्टिस सेट अवेलेबल है, ठीक है दोस्तों। तो आप study goal, Study4Goals के साथ जुड़े रहिए। हमारे जो भी लेक्चर्स आते हैं उसको अगर आप देख रहे हैं और आपको उससे फ़ायदा हो रहा है तो आप प्लीज़ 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 लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, और हो सके तो बेल आइकन को ज़रूर दबा के रखिए ताकि आपका नो-, आपके मोबाइल में या फिर आप जो भी यूज़ करते हैं वहाँ आप तक सबसे पहले नोटिफिकेशन पहुँच जाए, ठीक है दोस्त। तो चलते हैं question number six. Question number six कहता है कि हाल ही में वैज्ञानिक वैज्ञानिकों ने उस प्रोटीन की खोज कर रही है जो मस्तिष्क के खतरनाक रोग अल्जाइमर को उत्पन्न करता है। निम्नलिखित में से कौन सा प्रोटीन है? Option are amyloid monoprotein, second option is amyloid multiprotein, option C is amyloid precursors protein and third last option is option D amyloid leptic protein. तो दोस्तों देखिए अल्जाइमर पूछा जा रहा है ना, तो मस्तिष्क के के बीमारियों से संबंधित एक क्वेश्चन मैंने पहले भी बताया, अभी ये सेकंड क्वेश्चन है अल्जाइमर से। तो अल्जाइमर दोस्तों, अल्जाइमर जो होता है वो बेसिकली हमारे वृद्ध व्यक्तियों में देखा जाता है, वृद्धों में देखा जाता है। यहाँ पर क्या होता है, जो स्मरण क्षमता है ना, जो स्मरण क्षमता है, जो याददाश्त क्षमता है वो घट जाती है, ठीक है, वो घट जाती है, राइट। तो ये इस बीमारी का जो खोज किया था, आ, उसका इलाज के लिए जो खोज किया था प्रोटीन, कि किस प्रोटीन से होता है, तो उसका आंसर तो यहाँ पर दोस्तों हो जाएगा option C amyloid precursor protein, right, amyloid precursor protein, right. उसके बाद हम लोग चलते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स में, सॉरी क्वेश्चन नंबर सेवन में। क्वेश्चन नंबर सेवन क्या है? पार्किंसंस। देखिए ये भी अभी मस्तिष्क से ही रिलेटेड बीमारी है। पार्किंसंस बीमारी के उपचार के विकास के लिए किसको नोबेल पुरस्कार दिया गया? तो सबसे पहले हम लोग जानते हैं कि पार्किंसन क्या होता है। तो पार्किंसंस के बारे में अगर जानना चाहें तो आपको बता दूं ये भी हमारे माइंड से रिलेटेड बीमारी है, ठीक है, माइंड से ही रिलेटेड है। इसमें क्या होता है, जो तंत्रिका कोशिकाएं होती है, ठीक है, जो नर्वस सेल्स होते हैं, सेल्स जो होते हैं कहाँ पर, डोपामाइन माइंड में, है ना, डोपामाइन माइंड में। तो वहां पर क्या होता है, ये वहां पर ये क्षतिग्रस्त हो जाता है, यानी टूट जाता है, ठीक है। तो इसके टूटने से क्या होता है, हमारे बॉडी में क्या इफेक्ट होगा, बॉडी हमारा ट्रेमर होना शुरू हो जाता है, यानी कि कांपना शुरू कर देते हैं हम लोग। फिर क्या होता है, फिर हम लोग उसमें जो है ना, हमारे बॉडी में अकड़ अकड़पन आ जाता है, यानी कि रिजिडिटी आ जाता है, ठीक है, हमारे बॉडी में लचीलापन नहीं रहता है। फिर क्या, हम गति में नहीं रह सकते, मतलब मोशन हम सही तरीके से नहीं कर पाते हैं, ठीक है, एकेनिशिया हो जाता है, तो ये सब बातें हैं पार्किंसंस बीमारी से रिलेटेड। तो आइए जानते हैं इसकी जो उपचार है वो किसने खोज किया था जिसको नोबेल पुरस्कार मिला था। पहला ऑप्शन है दोस्तों आर्विड कार्लसन। तो इसका आंसर ही है यही, आर्विड कार्लसन को जो है 2000 में, कब दोस्तों? 2000 में जो है वो नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया था इस बीमारी को दूर करने के लिए। ओके, और सारे ऑप्शंस आप पढ़ लेंगे। ये रहा क्वेश्चन नंबर सेवन का answer. Next question number eight, question number eight कहता है खुजलाने से खाज मिटती है क्योंकि, हाँ ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों, है ना, आप सभी इससे वाकिफ होंगे कि खुजलाहट जब भी होती है तो हम लोग क्या करते हैं, हमारा हमारा जो हाथ होता है वो अपने आप वहां पर चला जाता है। तो ऐसा करने से क्या होता है, खुजली क्यों मिट जाती है? तो ऑप्शंस देखिए क्या क्या है, उसे आंसर करने का कोशिश कीजिए। सबसे पहला ऑप्शन है इससे त्वचा की बाहरी धूल हट जाती है। दूसरा है इससे रोगाणु मर जाते हैं। <laughs> रोगाणु क्या खुजलाने से रोगाणु मरेगा? मस्त ऑप्शन नहीं। इससे त्वचा की बाहरी धूल हट जाती है, धूल हट सकता है, नाखून के अंदर घुस सकता है क्या? ऑप्शन सी क्या कहता है, इससे कुछ तंत्रिकाएं उद्दीप्त होती है। उद्दीप्त मतलब स्टिमुलेट होती है दोस्तों, ठीक है, स्टिमुलेट होती है, होती है, बिल्कुल होती है, जो मस्तिष्क को प्रतिहिस्टामाइन यानी कि एंटी हिस्टामाइन जो आप लोग पढ़ते होंगे, एंटी हिस्टामाइन, ठीक है, एंटी हिस्टामाइन रसायनों का उत्पाद बढ़ाने का निर्देश देती है। ओके, फिर क्या होगा, ऑप्शन डी है इससे खुजली उत्पन्न करने वाले एंजाइमों का दमन होता है। ठीक है, खुजलाने से बोल रहा है कि खुजली जिस रीजन से होता है उस एंजाइमों का दमन होता है, तो ऐसा पॉसिबल नहीं है। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। क्या होता है, हमारे तंत्रिका जो होती है वो स्टिमुलेट होती है खुजलाने से, और जो मस्तिष्क में एंटीहिस्टामाइन पार्ट है वो क्या करता है, रसायनों को डेवलप करता है, रसायनों को डेवलप करता है, जिससे क्या होता है, खुजली मिट जाती है। ठीक है, इसलिए हम लोगों का बॉडी जो है ना, नर्वस सिस्टम निर्देश देता है कि तुम भाई खुजली करो, वहां पर कुछ गड़बड़ है, हाँ right. Next question number nine, question number nine में मिलान करने के लिए दिया गया है दोस्तों, सूची वन और सूची टू दिया हुआ है, सुमिलित करना है आपको, ठीक है, और सही उत्तर चूज करना है। फर्स्ट देखिए दिया हुआ है एक तरफ रोग का नाम और दूसरा सूची में उसके कारण दिए हुए हैं।
ऑप्शन ए में है खैरा, ऑप्शन बी में है एनीमिया, ऑप्शन सी में है गोइटर और ऑप्शन डी में है स्कर्वी। अगर इधर आप सूची टू का कारण को देखें तो पहला दिया है वह विटामिन सी की कमी से, मल मतलब कमी यानी कि डिफिशियंसी से, है ना। विटामिन सी की डिफिशियंसी से क्या होता है आपको पता है, स्कर्वी रोग होता है, राइट। फिर क्या दिया हुआ है, आयोडीन की मलिनता से यानी कि आयोडीन की कमी से, डिफिशियंसी ऑफ आयोडीन, तो उससे क्या होता है, ग्वाइटर होता है, गलघोट्टा जिसको बोलते हैं ग्वाइटर, तो ये हो गया। फिर लोह की मलिनता से यानी कि आयरन की कमी से, तो आयरन की कमी से क्या होता है दोस्तों, एनीमिया हो जाता है, यानी कि ब्लड जो है वो कम हो जाता है हमारी बॉडी में। और जस्ते की मलिनता से क्या होता है दोस्तों, तो खैरा एक बीमारी है, पशु का बीमारी है जो जस्ते की मलिनता के कारण से होता है। तो क्या हो गया, ए का फोर हो गया, ए का फोर, बी का क्या हो गया दोस्तों, बी का थ्री हो गया, सी का हो गया आपका, सी का, सी का टू, ओके। तो देखिए कहाँ पर है, ए का फोर, एक ही ऑप्शन है, option D, option D is the correct answer, ठीक है। इस तरीके से आप मिला लेंगे इसको। अगर आप और भी जानना चाहें, एक दो मैं बता देता हूँ जो इंपॉर्टेंट है, पूछता है। रिकेट्स एक नाम सुने होंगे आप, रिकेट्स। तो रिकेट्स दोस्तों आपको पता है विटामिन डी जो होता है ना, उसकी कमी से होता है, विटामिन डी, ओके। फिर अगर आपके बॉडी में इंसुलिन की कमी हो गई, अगर आपके बॉडी में इंसुलिन की कमी हो गई तो उससे आपको शुगर हो जाता है, ये भी मालूम है आपको शुगर हो जाता है, ठीक है। और एक महत्वपूर्ण नाम है आप याद रखेंगे, प्रोटीन। तो ये जो प्रोटीन है ना दोस्तों, प्रोटीन, प्रोटीन के रीजन से दो बीमारियां हमारी बॉडी में होता है, बच्चों में होता है। एक होता है मेरेस्मस, ठीक है, मेरेस्मस, और दूसरा आप याद रख सकते हैं क्वासिकोर, है ना, क्वासिकोर, क्वासिकोर, ठीक है। अगर मेरा राइटिंग ज़्यादा समझ में नहीं आ रहा तो मेरा वर्ड्स को ध्यान रखिए, आपको याद हो जाएगा, ठीक है। तो ये प्रोटीन के कमी से होता है। नेक्स्ट चलते हैं question number ten. Question number ten में अवार फिर से आपको सम्मिलित करना है, जो ये ट्रेंड है और ये बहुत क्या होता है, बहुत अच्छा क्वेश्चन होता है, ठीक है। देखिए फर्स्ट है प्रदूषक, एक तरफ एक तरफ दिया हुआ है होने वाली बीमारी। तो देखिए पारा अगर जल में घुल जाए तो क्या होगा, या फिर वायु में घुल जाए तो क्या होगा। कैडमियम दिया है, नाइट्रेट आयन ब्लू दिया हुआ है, फ्लोराइड आयन दिया है। इधर आप देखें, इसमें देखिए दोस्तों, इसमें ना ऑप्शंस जो है ना, करेक्ट ऑप्शन वो छूट गया है, कोई बात नहीं, इसको हम लोग यहाँ पर मिला लेते हैं, समझ में आ जाएगा।
तो देखिए कौन से सुमिलित नहीं है पूछा है, तो पारा की, पारा से जो है ना हमारे बॉडी में अगर पारा की अधिकता हो जाए तो उससे मिनीमाटा डिजीज होता है, ये बिल्कुल करेक्ट है। कैडमियम के रीजन से जो होता है वो इटाई इटाई बीमारी होती है, ये भी करेक्ट है। ऑप्शन सी में है नाइट्रेट आयन ब्लू, तो नाइट्रेट आयन ब्लू से बेबी सिंड्रोम होता है, ये भी हम लोग पढ़े हैं, ये भी सही है। लेकिन फ्लोराइड आयन से जो है अपच लिखा है, ये नहीं होता है दोस्तों, ठीक है। फ्लोराइड आयन से ये चीज नहीं होता है, फ्लोराइड आयन से फ्लोरोसिस होता है। क्या होता है? इससे फ्लोरोसिस होता है। और फ्लोरोसिस क्या बीमारी है? फ्लोरोसिस दोस्तों, दोस्तों हमारे जो दांत होता है ना, टीथ होता है ना, टीथ, उसके इनामेल पार्ट में खराबी आ जाती है, या फिर बोला जाए उसमें पीलापन आ जाता है, ठीक है, पीलापन आ जाता है, ये चीज होता है। तो ये हो गया क्वेश्चन नंबर टेन का आंसर। आप जो ऑप्शंस रहेगा उसके अकॉर्डिंग आप यहाँ पर मिला लेंगे। तो इसमें सम्मिलित कौन सा नहीं है, तो ऑप्शन टेन का D. Question number eleven, question number eleven कहता है स्कर्वी रोग किस विटामिन की कमी के कारण होता है? स्कर्वी बहुत फेमस बीमारी है। स्कर्वी आपको पता है ये हमारे मसूड़ों में होता है। कहाँ पर होता है दोस्तों? मसूड़ों में। इससे खून आना शुरू हो जाता है अगर स्कर्वी हो गया है तो। तो किसकी कमी से होता है? पहला ऑप्शन है विटामिन ए, दूसरा ऑप्शन है विटामिन ए, ए ट्वेल्व नहीं होगा दोस्तों, यहाँ पर बी ट्वेल्व होगा, राइट। तीसरा ऑप्शन है विटामिन सी एंड चौथा ऑप्शन है विटामिन डी। तो इसके आंसर से तो आप बहुत अच्छे से वाकिफ हैं। अगर हमारे बॉडी में विटामिन सी, सॉरी, अगर हमारे बॉडी में विटामिन सी की कमी हो जाए, यानी कि 11 का option C is the correct answer, scurvy रोग हो जाता है। आपको अभी मैंने बताया विटामिन डी से क्या होता है, विटामिन डी से तो रिकेट्स होते हैं, है ना, रिकेट्स हो जाते हैं। विटामिन सी स्कर्वी मिल गया। विटामिन ए से क्या होता है? रतौंधी होता है, आपको मालूम है, रतौंधी, है ना, रतौंधी, ओके। और vitamin B twelve, B one से तो बेरी बेरी होता है। विटामिन बी ट्वेल्व से क्या होता है ये आप कमेंट सेक्शन में लिख के बताएं हमें, ठीक है, ओके। क्वेश्चन नंबर 11 जाने से पहले दोस्तों मैं आपको बता दूं कि अगर आपको झारखंड समान ज्ञान से उसमें आपको मतलब अभ्यास करना है तो आप 7500 प्लस क्वेश्चन है हमारे पास हमारे ऐप में, वहाँ आप टॉपिक वाइज सेक्शनल टेस्ट दे सकते हैं और विगत वर्षों के सभी झारखंड जीके से अवेलेबल क्वेश्चन हैं। उसके बाद आप सब्जेक्ट वाइज टेस्ट भी वहाँ पर दे सकते हैं। अगर आप जेपीएससी सीडीपीओ की तैयारी कर रहे हैं और उसका पीटी आपको पता है जैसे कि 10 जून को संभावित है, तो आप मॉक टेस्ट लगाइए। मॉक टेस्ट से अच्छा प्रिपरेशन आपको कहीं पर भी नहीं पॉसिबल है। तो यहाँ पर देखिए पेपर वन से 15 मॉक टेस्ट है, पेपर टू से भी 15 मॉक टेस्ट है, मात्र वन नाइन्टी नाइन रुपीज़ में, ठीक है दोस्तों।
आगे चलते हैं question number twelve. Question number twelve क्या कहता है, यहाँ पर भी सु-, सुमिलित करना है। एक तरफ व्याधि दिया हुआ है यानी कि बीमारी दिया हुआ है और एक तरफ तुम्हारा कारण दिया हुआ है। तो अभी देखिए सारे मैंने चर्चा कर दिया है, वही सभी क्वेश्चंस यहाँ पर बन के आ गए हैं। मेरास्मस कहता है किसकी कमी से होगा, क्वासिकोर किसकी कमी से होगा, विटामिन, सॉरी टीबी किसके रीजन से होता है और हेपेटाइटिस बी किसके कमी, आ, किसके रीजन से होता है, ये जानना है। तो देखिए इसमें मेरेस्मस जो लिखा हुआ ना ऑप्शन ए, तो ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट है कि देखिए ये भी मैंने बताया था कि प्रोटीन की कमी से होता है। तो कैसे होता है, दीर्घकालीन उपवास करने से। देखिए दीर्घकालीन उपवास करने पर क्या होगा, न्यूट्रिएंट हमें मिलेगा नहीं, मिलेगा नहीं और हमारी बॉडी में प्रोटीन की कमी होने से क्या होगा, सेल में डिवीजन नहीं होगा, ग्रोथ नहीं होगा, हम पतले दुबले हो जाएंगे, अजीब सा देखें, देखने में लगेंगे, ठीक है। तो उसी को हम लोग वो बेसिकली किसके रीजन कब होता है, दीर्घकालीन उपवास रखने से मेरेस्मस होता है। और क्वासिकोर जो है हमने पढ़ा अभी कि प्रोटीन की अल्पता के कारण ही हमारे बॉडी में होता है। टीबी जो होता है वो जीवाणु के रीजन से होता है, टाइबर, ट्यूबरकुलोसिस जो बैक्टीरिया है उसके रीजन से। और हेपेटाइटिस बी जो है ये हमने देखा था कि ये वायरस के रीजन से फैलता है, विषाणु के संक्रमण से फैलता है। तो ये देखिए चारों के चारों मिलान जो है एक जैसा है, एकदम सही सही मिलाया हुआ है। तो इसका कूट जो है ए बी सी डी, उसमें क्या हो जाएगा वन टू थ्री फोर, यानी कि option A is the correct answer. Okay, ये था क्वेश्चन नंबर बारह का आंसर। और इसमें से जो भी बीमारी लिखे हुए हैं और उसके कारण लिखे हुए हैं वो आप बिल्कुल अपने दिमाग में सेट कर लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number thirteen. Question number thirteen कहता है निकट दृष्टि दोष को ठीक किया जा सकता है। देखिए ये आंख से रिलेटेड बीमारी है, आपने पढ़ा होगा, एक होता है मायोपिया, हमारोपिया, मायोपिया, और एक होता है हाइपर, क्या होता है, हेट्रोमायोपिया ना, ठीक है। तो यानी कि एक हो गया निकट दृष्टि दोष और एक हो गया दूरदृष्टि दोष। बट <coughs> इसको याद रखने का बहुत ही आसान तरीका है दोस्तों। निकट दृष्टि दोष यानी कि निकट की जो दृष्टि होती है वो बहुत अच्छा होता है, लेकिन दूर की दृष्टि जो होती है वो खराब होता है, यानी कि दूर में रखी गई वस्तुएं हमें दिखाई नहीं देती है, ठीक है, वो हो गया निकट दृष्टि दोष। उसी तरीके से हाइपरमेट्रोपिया जो होता है, हेट्रोमायोपिया नहीं हाइपरमेट्रोपिया, ठीक है, हाइपरमेट्रोपिया।
ठीक है, अभी मायोपिया के बारे में पढ़ लेते हैं। तो इसमें क्या होता है, इसमें बेसिकली हमारा जो नेत्र गोलक होता है, या फिर ऐसा समझ लें हमारा नेत्र, ने, आँख में जो होता है एक लेंस होता है और यहाँ पर एक रेटिना होता है। तो अगर ऐसा हो जाए, हमारे नेत्र का आकार इस तरीके से हो जाए को कि जब इसमें रेज पड़ता है तो बेसिकली इसका फोकस कहाँ होना चाहिए, यहाँ पर होना चाहिए। इस तरीके से आई जो अच्छा होता है वो इस तरीके से रेटिना, रेटिना के ऊपर इमेज बनाता है, है ना। लेकिन अगर आपका आई खराब हो गया है, है ना, और इस तरीके से इमेज बनना शुरू हो गया है ऐसे करके, और ये दूर में जाके बन रहा है, ऐसे करके दूर में बन रहा है, तो आपको अब ऐसे लेंस का ज़रूरत पड़ेगा जो इसको क्या करे, इसको कन्वर्ज करे, है ना, आगे लाके कन्वर्ज करे। तो आपके पास कौन सा मिरर होना चाहिए, इस सॉरी आपके पास कौन सा लेंस होना चाहिए, इस तरीके का लेंस होना चाहिए। और इस तरीके का लेंस का नाम आपको पता है दोस्तों क्या होता है, अवतल लेंस होता है, कनकेव लेंस होता है, ठीक है। तो ये हो गया आपका कनकेव लेंस। तो मैंने बता दिया ये किस रीजन से होता है और क्यों होता है। तो हमको अब यहाँ पर इमेज चाहिए, यहाँ पर चाहिए, है ना, रेटिना के फोकस में चाहिए, फोकस जो होगा वो रेटिना के ऊपर होना चाहिए। तो यहाँ पर हमको कौन सा लेंस यूज़ करना पड़ेगा, कन्वर्जिंग लेंस यूज़ करना पड़ेगा, कनकेव लेंस का यूज़ करना पड़ेगा। तो ये हो गया तुम्हारा अवतल लेंस प्रयुक्त करेंगे, ठीक है। और अगर आपसे पूछ दिया जाए कि <clears throat> दूरदृष्टि दोष में क्या यूज़ करेंगे, तो उत्तल लेंस का प्रयोग करेंगे, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं question number fourteen. Question number fourteen क्या कहता है, आंख के किस भाग में अंध बिंदु या पित्त बिंदु होते हैं, इसको हम लोग येलो पॉइंट भी कहते हैं, ठीक है, येलो पॉइंट, इसको ब्लैक पॉइंट भी कहते हैं। ये कहाँ पर होता है दोस्तों? ये बेसिकली आपका देखिए पहले ऑप्शंस देख लीजिए क्या क्या दिया है। कॉर्निया दिया है, लेंस दिया है, आइरिस दिया है, दृष्टिपटल दिया है। तो अगर इसका ऑप्शंस को आप देखें तो दृष्टिपटल का इंग्लिश आपको बताना पड़ेगा। तो दृष्टिपटल मतलब हो गया रेटिना, ठीक है। तो रेटिना में क्या होता है दोस्तों, हमारे आई में जो है ना दो तरीके का सेल्स पाए जाते हैं, एक रॉड टाइप और एक सिलेंड्रिकल टाइप, राइट। तो रॉड टाइप और सिलेंड्रिकल टाइप, और ये क्या होता है, फोटो रिसेप्टर होता है, यानी कि जो, जो भी लाइट आता है ना उसके सेंसिटिव होते हैं ये सेल्स। तो रेटिना में एक ऐसा पॉइंट होता है जहाँ पर ये जो फोटो सेल्स होते हैं ना वो बिल्कुल इनएक्टिव रहते हैं। वहाँ पर क्या होता है, वो इनएक्टिव होता है, तो वहाँ पर क्या इमेज बनेगा, वहाँ पर इमेज नहीं बनता है। उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, अंध बिंदु बोलते हैं या फिर पित्त बिंदु बोलते हैं। और ये कहाँ पर होगा दोस्तों, ये दृष्टिपटल यानी कि रेटिना में होगा, ठीक है। चलिए question number fifteen, question number fifteen कहता है मोतियाबिंद द्वारा मानव नेत्र का निम्नलिखित में कौन सा भाग प्रभावित होता है? मोतियाबिंद।
तो ऑप्शंस क्या क्या है? परितारिका, दृष्टिपटल, स्वच्छ मंडल और उपरोक्त में से कोई नहीं, ये पूछ रहा है। तो देखिए मैं बता दूं कि मोतियाबिंद जो होता है ना, वो धीरे धीरे एज जैसे जैसे बढ़ता है उसके अकॉर्डिंग हमारे आई में जो लेंस होता है, इस लेंस का नाम क्या है दोस्तों? कन्वेक्स लेंस। तो यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर एक्चुअल में ये देखिए ये पूरा पूरा पारदर्शी होता है ना, ये पूरा पूरा ट्रांसपेरेंट होना चाहिए, ट्रांसपेरेंट होना चाहिए। लेकिन एज बढ़ने के साथ साथ कभी-कभी क्या होता है, इस लेंस के ऊपर है ना कुछ परत जम जाता है सेल्स का, तो इससे क्या होता है, ये पूरा पूरा इमेज जो है नहीं बना पाता है, इमेज पूरा पूरा नहीं बना पाता है। तब फिर क्या किया जाता है, इसको ऑपरेट करके या फिर अगर ठीक किया जा सकता है तो कर दिया जाता है, नहीं तो कोई एक नया लेंस, न्यू लेंस है ना, आर्टिफिशियल लेंस लगा दिया जाता है, ठीक है, न्यू लेंस। तो ये कहाँ पर होता है दोस्तों? तो यहाँ तो ऑप्शन ही नहीं दिया है आपका, है ना, लेंस का ऑप्शन ही नहीं दिया है, तो ऑप्शन यहाँ पर क्या हो जाएगा, डी। एक्चुअल आंसर क्या होगा, लेंस में होता है, ठीक है, ओके। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन जाने से पहले मैं आपको और बता दूं कि जो सहायक आचार्य का एग्जाम होना है, अगर आपको उसमें सफलता चाहिए तो यहाँ पर देखिए सामाजिक विज्ञान शिक्षक के द्वारा paper one, paper two, paper three and paper four सभी की जो है ना मॉक टेस्ट अवेलेबल है, और ये आपको लगभग fifty plus full length mock test मिल जाएगा, और इससे अच्छा प्रैक्टिस आपको और कहाँ मिलेगा दोस्तों, ठीक है। और ये सब बहुत कम प्राइस में मिलता है, आपको बहुत अच्छे तरीके से पता है कि Study4Goals जो भी कोर्सेज अवेलेबल कराता है वो बहुत ही कम प्राइसेस में होता है। उसके बाद J S S C C G L 2023 जो कैंसिल हुआ था, लेकिन आपको पता है कि आगे होने वाला है, ये जुलाई या अगस्त में हो ही जाएगा। उसका भी अगर आप प्रैक्टिस करते हैं तो आपको यहाँ पर भी पेपर वन से फिफ्टीन मॉक टेस्ट और पेपर टू से फिफ्टी मॉक टेस्ट पूरा पूरा मिलेगा, और खोरठा, नागपुरी और अंग्रेजी तीनों का ही प्रैक्टिस सेट यहाँ पर आपको मिल जाएगा। पेपर थ्री का फिफ्टी मॉक टेस्ट भी अवेलेबल है। दोस्तों देखिए ये जो है ना पूरा पूरा टीम के द्वारा तैयार किया गया मटेरियल है, और इससे अच्छा मटेरियल आपको कहीं पर नहीं मिल सकता है, ठीक है। सफलता की गारंटी देता है Study4Goals, तो जरूर इस चैनल के साथ आप जुड़िए और अधिक से अधिक शेयर कर कीजिए ताकि अधिक से अधिक स्टूडेंट हमारे साथ जुड़ सके, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन आप देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, शरीर में लोहे की कमी से कौन सी बीमारी हो जाती है? तो मैंने बहुत सारे कमियों के कारण, जो मिनरल्स होते हैं उसके कमियों के कारण बहुत सारे मैंने बीमारियां बताया। उसमें देखिए ऑप्शंस यहाँ पर क्या दिया है, फर्स्ट ऑप्शन है रिकेट, सेकंड ऑप्शन है स्कर्वी, थर्ड ऑप्शन है रक्त चिंता और लास्ट ऑप्शन है अधिरक्त स्राव। तो देखिए दोस्तों, अगर आपको रिकेट्स हुआ है, मतलब आपके बॉडी में विटामिन विटामिन कोई, देखिए इसका प्रोनाउंसिएशन अलग अलग है, विटामिन डी के कमी हुआ है आपके बॉडी में, ये पता चलता है। इसमें आपको अभी हमें, हम लोगों ने इसका बनाया था विटामिन सी के कमी से जो है स्कर्वी होता है। रक्त क्षीणता मतलब रक्त की कमी अगर आपके बॉडी में हो गया तो आपको पता है लोहे की कमी हो गई है, मतलब मतलब आपको एनीमिया हो गया है, लोहे यानी कि आयरन, आयरन की कमी हो गई है, आयरन की कमी, ठीक है। और अगर अधिक रक्त स्राव हो रहा है यानी कि आपकी बॉडी में विटामिन के की कमी हो गई है, जिसके वजह से क्या होता है, वो जो प्रोथ्रोम्बिन प्रोटीन है वो बन नहीं रहा है, विटामिन के की कमी हो गई है, ठीक है। ये सब इसका आंसर है। तो यहाँ पर क्या पूछा था, लोहे की कमी है, तो लोहे की कमी से क्या आंसर बन, बनेगा यहाँ पर दोस्तों, लोहे की कमी से रक्त क्षीणता की बीमारियाँ यानी कि एनीमिया हो जाती है, राइट। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, पीलिया से दुष्प्रभावित होता है। पीलिया, पीलिया देखिए बहुत खतरनाक बीमारी है। पीलिया को हम लोग अक्सर किस नाम से जाना, ये देखिए गांव घरों में पीलिया ही बोलते हैं। पीलिया हो गया आपको, क्या होता है, हमारा नाखून, हमारा आँख है ना, हमारा चेहरा पीलापन आ जाता है इसमें। ऐसा क्यों होता है, क्योंकि हमारे बॉडी में जो अल्बुमिन, अल्बुमिन होता है ना, अल्बुमिन, तो ये क्या करता है, लीवर जो है ना उसको रख नहीं पाता, ये कहाँ चला जाता है, ब्लड में चला जाता है। और ब्लड में जैसे ही चला जाता है उससे क्या होता है, हमारे बॉडी में पूरा फैल जाता है। और आपको मालूम है ये एक तरीके का विष है, जहर है, है ना, और हमारे बॉडी को पूरा पूरा, अ, क्या करता है, अ, पीलापन ला देता है, बीमार पड़ जाते हैं हम लोग। तो इसे, अ, प्रभावित होने वाला अंग कौन सा है दोस्तों, तो इसे प्रभावित होने वाला अंग जो है सबसे ज़्यादा जो प्रभावित होता है वो देखिए यहाँ थोड़ा सा ऑप्शन अलग अलग दिया हुआ, ठीक है, ये यकृत होगा, ठीक है, यानी कि लीवर होगा, ठीक है, यकृत लीवर होगा, राइट, ओके। चलते हैं क्वेश्चन नंबर 18 में। क्वेश्चन नंबर 18 में है, अ, निम्न में कौन सा रोग वैक्सीनेशन द्वारा नियंत्रित नहीं किया जा सकता, ठीक है। तो वैक्सीनेशन का बात कर रहा है, तो वैक्सीनेशन देखिए बहुत सारी बीमारियों को तो हम लोगों ने वैक्सीन के जरिए ही ठीक किया। जैसे अभी कोरोना आया था तो कोरोना का हमने वैक्सीन बनाया था और उसी से उसका इलाज पॉसिबल हो पाया, क्योंकि वायरस डिजीज़ था वो, और वायरस का जो भी डिजीज़ आता है उसका दवाई बना पाना, मेडिसिन बना पाना बहुत मुश्किल है। क्यों बना पाना मुश्किल है? क्योंकि उसमें डीएनए और आरएनए ही होता है, उनमें से कोई एक होता है, दोनों हो, नहीं होता है। तो दोनों जब नहीं होता है तो अपना ग्रोथ नहीं कर पाता है। जैसे ही दूसरा बॉडी में जाता है ये अपना ग्रोथ करना स्टार्ट करता है। तो दूसरा अलग-अलग बॉडी में क्या होता है, अलग-अलग तरीके से वो रिएक्ट करता है। दैट्स वाई हम लोग उसका नेचर को जान नहीं पाते, ठीक है, उसका अलग-अलग वेरिएंट आता है, राइट। तो यहाँ ऑप्शंस क्या क्या है देखिए, पहला दिया है मधुमेह, दूसरा दिया है पोलियो, तीसरा दिया है काली खांसी और चौथा दिया है चेचक। तो आपको मालूम होना चाहिए कि चेचक का जो सबसे पहले दुनिया में टीका बना था, जो वैक्सीनेशन बना था, वो चेचक का ही बना था, ठीक है, चेचक का ही बना था।
उसके बाद आपने काली खांसी देखा है, यानी कि इस बीमारी का भी जो है वो टीका ही है, और पोलियो का भी टीका दिया जाता है, वैक्सीनेशन दिया जाता है। तो किसका नहीं दिया जाता है दोस्तों? तो आपको पता है कि मधुमेह का नहीं दिया जाता है, यानी कि मधुमेह मतलब क्या हो गया, शुगर, ठीक है। शुगर का आज भी हम लोग दवाई इस्तेमाल करते हैं, मेडिसिन इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? इसका सही आंसर हो गया आपका मधुमेह, ऑप्शन ए, 18 का ए। ओके, चलते हैं क्वेश्चन नंबर 19। क्वेश्चन नंबर 19 क्या कहता है, मधुमेह के उपचार हेतु प्रयुक्त हार्मोन इंसुलिन का आविष्कार किया था, किसने किया था, ये पूछा। बेसिकली, बेसिकली क्या है ना कि इंसुलिन की कमी के रीजन से ही हमारी बॉडी में जो अग्नाशय होता है ना, वो इंसुलिन को आ, क्या करता है, इंसुलिन हमारे ब्लड में देता है, उससे क्या होता है, वो ग्लूकोज को, यानी कि जो सुक्रोज होता है उसको ग्लूकोज में कन्वर्ट करता है, उसका इस्तेमाल करता है। इससे क्या होता है, हमारे बॉडी में जो सुक्रोज का मात्रा है, जो शुगर का मात्रा है, वो कंट्रोल में रहता है। लेकिन जब इंसुलिन बनता ही नहीं है तो फिर कैसे होगा काम? तो बाहर से इंसुलिन को बना के बॉडी में डाल दिया ना, है ना, इसका खोज किसने किया था? तो ऑप्शंस में देखिए क्या दिया हुआ है, एफ जी बैंटिंग ने, स्लीडेन एवं स्वान ने, ब्राउन ने, हुक ने। तो इसका जो सही आंसर है दोस्तों 19 का ए सही आंसर है, ठीक है, 19 का ए। इसका खोज जो है 1923 में मिला था, 1923 में किया था एफ जी बैंटिंग ने, और यह कनाडा का है, ठीक है। यह कहाँ का है दोस्तों? कनाडा का है, ठीक है। और इसके, इसके लिए भी इसको Oscar award, Oscar <laughs> sorry Nobel award जो है इसको मिल चुका है। तो चलिए दोस्तों आज का लास्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 20 क्या कहता है? क्वेश्चन नंबर 20 कहता है कि हृदय की धड़कन नियंत्रित करने के लिए निम्न में से कौन सा खनिज आवश्यक है? कौन सा खनिज आवश्यक है हृदय, हृदय की धड़कन? तो ऑप्शन है सोडियम, गंधक, पोटेशियम और लोहा। तो अगर इसका आंसर आप जाना चाहें दोस्तों तो इसका आंसर जो होगा, हृदय की धड़कन आपको नियंत्रित करना है तो पोटेशियम की मात्रा हमारे बॉडी में सही होना चाहिए। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? पोटेशियम। क्या हो जाएगा दोस्तों? पोटेशियम, ठीक है। तो ये रहा आज का हॉट 20 क्वेश्चंस, जिसके माध्यम से आप किसी भी एग्जाम में अगर बीमारियों से रिलेटेड क्वेश्चन को अटेम्प्ट करेंगे तो आप आराम से वहाँ पर अटेम्प्ट कर सकते हैं, ठीक है। इससे बाहर क्वेश्चन नहीं जाएगा, ये गारंटी है दोस्तों, ठीक है। तो मैं फिर से आपको यही दोहराना चाहूँगा कि अगर आप Study4Goals के साथ जुड़ते हैं और हमारा ऐप आप अपने एंड्रॉयड फ़ोन में इंस्टॉल कर लेते हैं तो आपको तरह तरह के कोर्सेज जो हैं बहुत मिनिमम प्राइस में अवेलेबल हो जाएंगे। और आपको मैं ये वादा करता हूं कि ये जो लेक्चर्स होंगे, ये जो आपको स्टडी मटेरियल्स होंगे, वो सबसे बेहतरीन होंगे आपके एग्जाम के प्रिपरेशन के लिए।
अगर आपको तरह तरह के और भी नोटिफिकेशंस चाहिए और आपको ये जानकारी चाहिए कि हम Study4Goals जो है आपके लिए क्या ला रहे हैं, तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल है उससे जुड़ना मत भूलिए। यहाँ पर आपको पंद्रह हज़ार से ज़्यादा सब्सक्राइबर मिल जाएंगे। और अगर आप खोरठा का सिलेबस को कंप्लीट करना चाहते हैं और टेलीग्राम चैनल में जुड़कर आप वहाँ पर प्रैक्टिस करना चाहते हैं तो ये भी आपको यहाँ पर अवेलेबल है। और हमारे रंजीत सर जो आपको पता है कि हमारे रंजीत सर जो हैं किसके लिए फेमस हैं, खोरठा के लिए ही फेमस है, आपको मालूम है। तो रंजीत सर से जुड़िए और खोरठा में पारंगत होइए। किसी भी एग्जाम में खोरठा में मार्क्स उठाना आज के डेट में बहुत आसान हो गया दोस्तों, ठीक है। तो ठीक है दोस्तों, आज का क्लास इतना ही रहेगा। आपने मेरा वीडियो पूरा पूरा देखा, उसको लाइक किया, सब्सक्राइब किया, इसके लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। इसी तरीके से आप मेरे साथ जुड़े रहिए, Study4Goals टीम के साथ जुड़े रहिए। आपको हम लोग तरह तरह के कोर्सेज अवेलेबल कराते रहेंगे जो आपके एग्जाम प्रिपरेशन के लिए सबसे अच्छा मटेरियल होगा। Thank you for watching my video.